Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का। अगर आप यहां पे फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं स्टेनोग्राफर के लिए, स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और ग्रेड डी एग्जामिनेशन 2023 के लिए यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं और आपको फॉर्म अप्लाई करने के बाद आपको पता चल रहा है कि आपका जो फॉर्म होता है वो मिस्टेक हो गया है। मिस्टेक फॉर्म को आपको कैसे एडिट करना है, कैसे करेक्शन करना है, कैसे मॉडिफाई करना है, आज के वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फॉर्म को करेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक प्रोवाइड करा दिया गया है हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में। सबसे पहले यहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए आपका जो भी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो फिल करेंगे। आपका जो भी पासवर्ड होगा यहाँ पे फिल कर लेना है। ये जो कैप्चा कोड होता है यहाँ पे फिल करके आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है।
अब देखिए फ्रेंड्स, इसका जो डैशबोर्ड होता है यहाँ पे आप जैसे लॉगिन हो जाएंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे latest notification, application history, modify registration result. अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फॉर्म होता है दो तरह से यहाँ पे आपका फॉर्म करेक्शन होगा। सबसे पहले यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन जानकारी अगर मिस्टेक हुआ है तो आप यहाँ पे मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन में जाकर अपना रजिस्ट्रेशन जानकारी यहाँ पे करेक्शन या एडिट कर पाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप किसी भी पोस्ट के लिए यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर रहे थे और अप्लाई वाला जो सेक्शन होता है यहाँ पे अगर मिस्टेक हुआ है तो आपको यहाँ से आपको इसको क्या करना होगा, करेक्शन या एडिट करना होगा। तो यहाँ पे मैंने दोनों तरीका से यहाँ पे बता देता हूँ कि आपको कैसे यहाँ पे एडिट या करेक्शन करना है। सबसे पहले तरीका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो जानकारी होता है उसको आपको यहाँ पे एडिट या करेक्शन करना है। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन वाला सेक्शन में आपको आना होगा। जैसे यहाँ पे मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन वाला सेक्शन में आएंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। कुछ भी जानकारी आपको एडिट करने से पहले आपको यहाँ पे एडिट वाला जो ऑप्शन होता है यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। अगेन यहाँ पे ओके क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे ओके क्लिक कर लेंगे, इसके बाद आप कुछ कुछ भी जानकारी यहाँ पे एडिट कर पाएंगे। जो भी जानकारी आपने रजिस्ट्रेशन में फिल किया है वो जानकारी अगर आपका मिस्टेक हुआ है तो यहाँ से आप उसको क्या कर सकते हैं, एडिट या करेक्शन कर सकते हैं। जैसे आधार नंबर हो गया, आपका नाम हो गया, दो बार ही आपको यहाँ पे जानकारी को क्या करना होगा, यहाँ पे एडिट या करेक्शन करना होगा। जैसे कि अगर नाम मिस्टेक हुआ है तो आपको यहाँ पे भी सुधार करना होगा, यहाँ पे भी आपको सुधार करना होगा। ऐसे ही आपका यहाँ पे पिताजी का नाम मिस्टेक हुआ है तो पिताजी का नाम सुधार कर सकते हैं, माताजी का नाम यहाँ पे सुधार कर सकते हैं, डीओबी आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ होता है वो आप यहाँ पे सुधार कर सकते हैं। आपका जो भी यहाँ पे टेंथ का जो डिटेल होता है, जैसे कि आपका बोर्ड हो गया, रोल नंबर हो गया, ऐसे आपका पासिंग डेट होता है, पासिंग डेट यहाँ पे सुधार कर सकते हैं। जेंडर आप यहाँ पे सुधार कर सकते हैं। आपका जो भी यहाँ पे लेवल ऑफ आपका हाईएस्ट एजुकेशन क्या है वो आप यहाँ पे सुधार कर सकते हैं। मोबाइल नंबर आप यहाँ पे चेंजेस कर पाएंगे। ऐसे ही आपका यहाँ पे ईमेल यहाँ पे चेंज कर पाएंगे। जो भी डाटा होता है आप यहाँ पे चेंज करते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, डाटा को यहाँ पे सेव करना है। सेव करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर डाटा को यहाँ पे सेव नहीं करेंगे तो आपका जो डाटा होता है वो आपका चेंज नहीं होगा, इसीलिए आपको डाटा को सेव करना है। इसके बाद आपको देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो नेक्स्ट ऑप्शन आता है यहाँ पे एडिशनल डिटेल या कॉन्टैक्ट डिटेल। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका एडिशनल डिटेल में अगर किसी प्रकार का मिस्टेक हुआ है तो इसके लिए आपको एडिट में क्लिक करेंगे, अगेन यहाँ पे ओके क्लिक कर लेना है। कैटेगरी आपको चेंज करना है, कैटेगरी चेंज कर सकते हैं, नेशनलिटी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं।
ऐसे यहाँ पे एड्रेस वगैरह आपको यहाँ पे चेंजेस करना है तो एड्रेस वगैरह भी आप यहाँ पे चेंजेस कर पाएंगे। चेंज करने के बाद आपको क्या करना है, डाटा को यहाँ पे सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट वाला जो बटन होता है यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका जो भी जानकारी होता है वो आपका यहाँ पे एडिट या करेक्शन हो जाएगी। ये आपका रजिस्ट्रेशन जानकारी होता है। ऐसे आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन जानकारी एडिट या करेक्शन करना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे यहाँ पे बेसिक डिटेल और यहाँ पे एडिशनल डिटेल यहाँ पे जैसे एडिट कर लेते हैं, इसके बाद आपको यहाँ पे डिक्लेयर करके फाइनली यहाँ पे आपको सबमिट करना होता है। डिक्लेरेशन में यहाँ पे I agree में आपको क्लिक कर देना है। फाइनली आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। फाइनल यहाँ पे आप जैसे सबमिट कर देंगे आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर में ओटीपी आएगा। ओटीपी को क्या करना है, वेरीफाई कर लेना है। इसके बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन जानकारी होता है वो आपका यहाँ पे फाइनली यहाँ पे मॉडिफाई हो जाएगा, ये एडिट हो जाएगा, ये करेक्शन हो जाएगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपका जो सेकंड जो ऑप्शन आता है यहाँ पे, जैसे कि आपने किसी भी पोस्ट के लिए यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं, जैसे कि यहाँ पे स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और ग्रेड डी एग्जामिनेशन 2023 के लिए यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं और आपका यहाँ पे अप्लाई वाला सेक्शन में अगर आपका मिस्टेक हो गया है तो इसके लिए आपको कैसे यहाँ पे एडिट करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये मैं आपको रीड करके बता देता हूँ। इसके बाद मैं आपको बताऊँगा प्रैक्टिकली कि आपको कैसे यहाँ पे एडिट या करेक्शन करना है। ऐसे ही आपको सारे जो जिस भी पोस्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं वैसे ही सारे पोस्ट के लिए यहाँ पे फॉर्म को करेक्शन या एडिट कर पाएंगे। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे स्टेनोग्राफर यहाँ पे ग्रेड सी और ग्रेड डी एग्जामिनेशन 2023 आपको देखने को मिल जाएगा। अप्लाई करने का जो डेट है आपका तेईस आठ दो हज़ार तेईस तक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो और फॉर्म को करेक्शन या इसका जो एडिट का विंडो होता है वो आपका यहाँ पे ओपन होगा चौबीस आठ दो हज़ार तेईस से। आपका यहाँ पे पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस तक आपका जो होता है करेक्शन विंडो यहाँ पे ओपन होगा। इस बीच में आपको क्या करना है, फॉर्म को यहाँ पे करेक्शन या एडिट कर लेना है। यहाँ पे आपको चार्जेस भी लगने वाले हैं। अब चार्ज यहाँ पे क्या लगने वाले हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट का यहाँ पे ये डाउट होता है कि उन उनको ये पता नहीं रहता है कि फॉर्म में क्या क्या यहाँ पे करेक्शन कर पाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फॉर्म में सारे जो जानकारी होता है वो आप यहाँ पे एडिट या करेक्शन कर पाएंगे। जैसे कि रजिस्ट्रेशन जो फॉर्म होता है उसको भी एडिट कर पाएंगे और आपका जो अप्लाई वाला सेक्शन होता है वहाँ पे भी आप एडिट कर पाएंगे। मतलब कि ऑल जो जानकारी होता है वो आप यहाँ पे एडिट या करेक्शन कर पाएंगे। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको यहाँ पे विंडो फॉर एप्लीकेशन फ्रॉम यहाँ पे करेक्शन, यहाँ पे मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि आपको यहाँ पे करेक्शन विंडो में आपको यहाँ पे क्या क्या मतलब यहाँ पे फॉर्म में करेक्शन कर पाएंगे। सबसे पहले यहाँ पे डेट देख लेंगे। डेट आपका 24 से यहाँ पे 25 के बीच में यहाँ पे फॉर्म को करेक्शन या एडिट कर पाएंगे। इस बीच में भी मैं एक वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट को यहाँ पे पता नहीं रहता है कि यहाँ पे कब ओपन होता है करेक्शन विंडो और कब यहाँ पे बंद हो जाता है। तो उस बीच में भी मैं अपडेट दे दूंगा ताकि आप लोग सही टाइम में यहाँ पे फॉर्म को करेक्शन या एडिट कर पाएंगे। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कुछ जो महत्वपूर्ण बात होता है वो मैं आपको बता देता हूँ।
जैसे कि यहाँ पे आप फॉर्म को करेक्शन करते हैं एक बार, अगर आप यहाँ पे कोई भी जानकारी को एक बार अगर आप यहाँ पे मिस्टेक को सुधार करते हैं तो आपको यहाँ पे दो सौ रुपये यहाँ पे फीस पेमेंट करना होगा। अगर आप यहाँ पे फिर से फॉर्म को यहाँ पे मिस्टेक कर देते हैं और फिर से आपको यहाँ पे करेक्शन करते हैं तो आपको क्या लगेगा, यहाँ पे पाँच सौ रुपये यहाँ पे फीस पेमेंट करना होगा, जो कि यहाँ पे ऑनलाइन आपको यहाँ पे मोड में जमा करना होगा। यूपीआई नेट बैंकिंग जिससे भी यहाँ पे जमा करना चाहते हैं उससे आप यहाँ पे जमा कर सकते हैं। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, आप यहाँ पे फॉर्म को एडिट करेंगे एक बार, तो एक बार अगर आप यहाँ पे फॉर्म को करेक्शन करें, करेंगे या एडिट करेंगे, इसमें आपको क्या लगेगा, यहाँ पे दो सौ रुपये चार्जेस लगेंगे। इसके लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर एप्लीकेशन फॉर्म या रजिस्ट्रेशन फॉर्म किसी में भी आप यहाँ पे एडिट या करेक्शन कर रहे हैं, आपको यहाँ पे क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया गया है कि देख सकते हैं यहाँ पे वन टाइम रजिस्ट्रेशन और यहाँ पे एप्लीकेशन, ऑनलाइन एप्लीकेशन दोनों डाटा यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एडिट या करेक्शन कर पाएंगे। इसके लिए आपको क्या करना होगा, दो सौ रुपये और पाँच सौ रुपये यहाँ पे फीस पेमेंट करना होगा। अगर एक बार आप डाटा को एडिट करेंगे तो दो सौ रुपया, दूसरे बार अगर एडिट करेंगे तो आपको पाँच सौ रुपये यहाँ पे पे करने होंगे। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन वाला या अप्लाई वाला जो सेक्शन होता है, यहाँ पे आपको कैसे एडिट करना है। जैसे कि यहाँ पे स्टेनोग्राफर यहाँ पे ग्रेड सी और ग्रेड डी एग्जामिनेशन 2023, इसके लिए आपको यहाँ पे अप्लाई वाला जो सेक्शन होता है यहीं से आपको जानकारी को एडिट करना होगा। एडिट करना होगा कैसे, ये मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे अभी री अप्लाई का ऑप्शन होता है वो आपका आ जाएगा, अभी यहाँ पे नहीं आया है। इसका री अप्लाई का ऑप्शन कब आएगा ये मैं आपको बता देता हूँ। चौबीस से यहाँ पे पच्चीस के बीच में आपको यहाँ पे री अप्लाई का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उसमें आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में मैं बता देता हूँ कि कैसे आएगा। देख सकते हैं यहाँ पे री अप्लाई का इस प्रकार यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। री अप्लाई का ऑप्शन आएगा तो सिंपली आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपको फिर से फोटो, सिग्नेचर, सारे जो जानकारी होता है इसमें आपको क्या करना होगा, फिर से आपको फिलअप करना होगा। मतलब कि आप जैसे यहाँ पे एग्जामिनेशन जिस भी पोस्ट के लिए यहाँ पे फॉर्म अप्लाई करते हैं, जैसे कि यहाँ पे एमटीएस के लिए जैसे अप्लाई कर रहे हैं या स्टेनोग्राफर ग्रेड सी या ग्रेड डी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे अप्लाई वाला जो सेक्शन होता है यहाँ पे ऑल जानकारी आपको फिर से यहाँ पे क्या करना होता है, फिलअप करना होता है। जैसे एग्जामिनेशन सेंटर हो गया, आपका स्किल टेस्ट में जो भी लैंग्वेज होते हैं, आपका जो भी यहाँ पे ट्वेल्थ का जो भी क्वालिफिकेशन होता है वो आपको क्या करना होगा, फिर से फिल करना होगा। इसमें इसमें स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और ग्रेड डी में यहाँ पे जो भी यहाँ पे जो जानकारी होता है आपको फिर से फिल करना होगा। ये नहीं कि आपने पहले से यहाँ पे जानकारी फिल किया है तो बस आपको फोटो एंड सिग्नेचर यहाँ पे चेंज करना है, ये आपका जो एग्जामिनेशन जो सेंटर होता है वही चेंज करना है, बस ऐसे नहीं है। आप यहाँ पे फिर से सारी जानकारी को आपको यहाँ पे फिलअप करना है और आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे आपको फाइनली यहाँ पे आपको सबमिट करना है। फाइनली यहाँ पे सबमिट करने के बाद आपको क्या करना है, फीस भी पेमेंट करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फीस को पेमेंट करने के लिए यहाँ पे पेमेंट वाला जो सेक्शन होता है यहाँ पे आपको आना होगा और फीस को पेमेंट करना होगा।
फीस अगर आप यहाँ पे पेमेंट नहीं करते हैं तो आपका जो फॉर्म होता है वो अधूरा माना जाएगा। फॉर्म में किसी प्रकार का मिस्टेक जो होता है वो आपका सुधार नहीं होगा, अधूरा माना जाएगा। इसीलिए आप फीस को पेमेंट कर देंगे पेमेंट वाला सेक्शन में आने के बाद। तो फ्रेंड्स, हमारे ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें और किसी प्रकार का क्वेरी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि यहाँ पे मैं 24 से 25 के बीच में मैं अपडेट दूंगा, उस टाइम आप पे मिस ना हो और सही टाइम में क्या कर सकते हैं, फॉर्म को करेक्शन या एडिट कर पाएंगे। बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है, बाद में यहाँ पे करेक्शन डेट चला जाता है, इसके बाद मुझे कमेंट करते हैं कि हम यहाँ पे फॉर्म को करेक्शन नहीं कर पाए, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। तो चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Take care, bye bye, thank you so much guys video last तक देखने के लिए।